आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में यूपी बोर्ड क्लास टेंथ 2023-24 के मॉडल पेपर को बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे। यह जो आपका मॉडल पेपर का विषय है वह सामाजिक विज्ञान है। इसमें जितने भी विकल्प या जिस तरह से आपका प्रश्न पूछता है सेम टू सेम उसी तरह से बोर्ड के द्वारा बनाया गया यह पेपर है। तो आइए हम इसे बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे। यह जो आपका मॉडल पेपर है वह विषय आपका सामाजिक विज्ञान है क्लास टेंथ के विद्यार्थियों के लिए। तो यहाँ आप लोग देख लीजिए, जो आपका समय होगा वह तीन घंटा पंद्रह मिनट, पूर्णांक आपका जो होगा वह टोटल सत्तर नंबर का। यहाँ सामान्य निर्देश आप लोग पढ़ लेंगे। पहला है, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, इसलिए तीन घंटा पंद्रह मिनट है। यह प्रश्न पत्र दो खंडों आ और बा में विभाजित है। खंड आ में बीस अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न है जिनका उत्तर ओएमआर सीट पर दिया जाना है। अगला है, ओएमआर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर एवं व्हाइटनर आदि का प्रयोग न करें। खंड बा में पचास अंकों का है जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न आएंगे और मानचित्र संबंधी दो प्रश्न आएंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित यानी सामने दिया हुआ है। मान दिए गए मानचित्र को उत्तर पुस्तिका में मजबूती के साथ संलग्न करना आवश्यक है। आपको एक मैप मिलेगा और उसी को जब आप भर देंगे उसके बाद कॉपी में आप बांध देंगे उसको। अगला है, दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्रकार के स्थान पर अलग से प्रश्न लिखने के लिए दिए गए हैं। आइए हम खंड आ को शुरू करते हैं। खंड जो आपका आ है वह टोटल बहुविकल्पीय प्रश्न है। पहला प्रश्न है, राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ? राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ? जर्मनी, फ्रांस, इटली या ब्रिटेन? तो आपका उत्तर होगा फ्रांस। अगला है, ड्यूक मैटरनिख ने सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना? रूसो को, विक्टर इमैनुअल को, काल्विन को या ज्यूसेपी मेसिनी को? तो उत्तर होगा ज्यूसेपी मेसिनी।
तीसरा आपका प्रश्न है, सूती कपड़ा मिल की रूपरेखा किसने रखी? जॉन राइट ने, रिचर्ड आर्कराइट ने, एंड्रू कार्नेगी ने या जेम्स वाट ने? तो उत्तर आपका बा होगा रिचर्ड आर्कराइट। अगला प्रश्न है, 1928 से 1934 के बीच भारत में गेहूं की कीमत 50% तक गिर गई, इसका कारण था अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमतों का गिरना, कीमतों का बढ़ना, कीमतों का स्थिर रहना, उपयुक्त में से कभी कोई नहीं। उस समय 1928 से 34 तक पूरे विश्व में महामंदी थी, इसी वजह से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी जो कीमत थी वह गिर गई थी, यानी ऑप्शन नंबर आपका होगा आ। पांचवा आपका प्रश्न दिया हुआ है, चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में गुटेनबर्ग ने कौन सी पहली पुस्तक छापी? चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में गुटेनबर्ग ने कौन सी पुस्तक छापी? Jane Eyre, Ramona, What Katy Did, Bible. तो उत्तर होगा बाइबिल। अगला प्रश्न है, बेल्जियम में सामुदायिक सरकार का चुनाव कौन करता है? एक ही भाषा बोलने वाले लोग, सभी भाषाओं को बोलने वाले लोग, केवल जर्मन भाषा बोलने वाले लोग या उपयुक्त सभी? तो उत्तर होगा एक ही भाषा को बोलने वाले लोग। सातवां आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है? पहला है कठोर एवं लिखित संविधान, दूसरा शक्तियों का केंद्रीकरण, तीसरा है संघ एवं राज्यों के मध्य रिक्तियों का विभाजन या सर्वोच्च न्यायालय। तो इसका आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, कठोर एवं लिखित संविधान। आठवां है, निम्नलिखित में से लैंगिक असमानता को बढ़ावा देने का कारण नहीं है। श्रम का लैंगिक विभाजन, जैविक विभाजन, समाज का पितृ प्रधान होना या महिलाओं में साक्षरता दर की कमी। तो उत्तर होगा ऑप्शन नंबर आ, श्रम का लैंगिक विभाजन। नौवां आपका प्रश्न है, सांप्रदायिकता की समस्या प्रारंभ होती है जब। पहला है धर्म को ही राष्ट्र का आधार मान लिया जाए, धर्म को राष्ट्र अलग कर दिया जाए, सभी धर्मों को समान रूप से माना जाए, कुछ ही धर्मों को प्रधानता दी जाए। तो इसका उत्तर होगा सांप्रदायिकता को का जो आपका प्रश्न है इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर द, जब कुछ ही धर्मों को प्रधानता दी जाए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची विषय नहीं है? प्रतिरक्षा, मुद्रा, शिक्षा या विदेशी मामले। तो उत्तर होगा प्रतिरक्षा।
ग्यारहवां आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण क्या है? गहन खेती, अधिक सिंचाई, वनोन्मूलन या अति पशुचारण। तो उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बा, अधिक सिंचाई। अगला प्रश्न, निम्नलिखित को सुमेलित करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला है भाखड़ा नांगल, तो यह पूछा गया किस नदी पर, तो भाखड़ा नांगल आप लोग जानते होंगे कि जो भाखड़ा नांगल है वह आपका सतलुज नदी पर बनाया गया है। जो आपका टिहरी बांध है वह भागीरथी नदी पर बनाया गया है। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। और उसी तरह से आप मिला सकते हैं कि जो आपका हीराकुंड है वह महानदी पर, सरदार सरोवर वह नर्मदा पर। अगला आपका प्रश्न है तेरहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप नहीं है। मछली पकड़ना, कृषि, गुड़ बनाना या डेयरी उद्योग। तो तेरहवें का उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर बा, का और गा दोनों। चौदहवां आपका प्रश्न है, सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? रोजगार, आर्थिक क्रिया, उद्यम का स्वामित्व या श्रमिकों की संख्या। तो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, सा उद्यम का स्वामित्व। अगला है, भूक्षरण से क्या तात्पर्य है? भूमि का अनुपजाऊ होना, भूमि का दलदली होना, भूमि का उपजाऊ होना या भूमि का योजनाबद्ध होना। तो ऑप्शन नंबर पंद्रह का सही होगा भूमि का अनुपजाऊ होना। अगला है सोलहवां प्रश्न, मगरमच्छ, गैंडा, काला हिरन किस जाति में नहीं आते? सामान्य जाति, संकटग्रस्त जाति, आयोम बा दोनों या उपयुक्त सभी। तो यह आपका आंसर होगा नहीं आते, तो आपका जो उत्तर होगा वह होगा संकटग्रस्त जाति। सत्रहवां आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार अवरोधकों का लक्षण नहीं है? सरकार विदेश व्यापार को नियमित करने के लिए व्यापार अवरोधकों का प्रयोग कर सकती है। दूसरा है, सरकार यह निर्णय ले सकती है कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयातित होनी चाहिए। तीसरा है, विश्व व्यापार संगठन व्यापार अवरोधकों को बढ़ावा देता है। अगला, अधिकतर देश व्यापार अवरोधकों का प्रयोग अपने घरेलू उद्योग की सुरक्षा के लिए करता है। तो सत्रहवें प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सा, विश्व व्यापार संगठन व्यापार अवरोधकों को बढ़ावा देता है। अगला है, भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा है? उपज का ज्यादा समर्थन, उनके बच्चों को विशेष विदेश में बसाया जाए, अधिक मजदूरी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी होगा अधिक मजदूरी देना।
उन्नीसवां आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है? कोयला, भूतापीय ऊर्जा, आ एवं बा दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उन्नीसवें प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बा, भूतापीय ऊर्जा। अगला है बीसवां, वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश पर क्या प्रभाव पड़ा? पहला है बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हुई। दूसरा है बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भारत के विदेशी व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण हुआ। तीसरा, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई। अगला है उपयुक्त सभी। तो बीसवें प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई। अब हम खंड बा को देखेंगे, आप लोग इसको ध्यान से पढ़ लेंगे। उत्तर लगभग 80 शब्दों में देना है आपको। पहला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाली महामंदी के दो कारण लिखिए। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाली महामंदी के दो कारण लिखिए। अथवा 1928 से 1934 के मध्य होने वाली महामंदी का भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले दो प्रभावों की व्याख्या कीजिए। इन दोनों में से एक ही हल करना है, जो आपका तैयार रहे उसी को हल करेंगे, एक ही प्रश्न का उत्तर देना है। जैसे एक में दिया है, चाहे आप प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाली महामंदी के दो कारण या उसके प्रभाव, एक ही आपको करना है। दूसरा आपका दिया हुआ है, सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा है, इस कथन का इस कथन के कारण सहित पुष्टि कीजिए। अगला है, वर्तमान परिक्षेत्र में जाति में राजनीति एवं राजनीति में जाति कथन की व्याख्या, दोनों में से एक जो आपका तैयार हो उसी को हल कर दीजिए। अगला है, आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा एक आधारभूत आवश्यकता, इसके दो कारण लिखिए। अथवा परिवहन तथा संचार के साधन किसी भी देश की जीवन रेखा क्यों माने जाते हैं, दो कारण लिखिए, इसमें से एक। चौथा आपका प्रश्न दिया हुआ है, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अपने उत्पाद की उत्पाद उत्पादन लागत कम बनाए रखने के लिए किस प्रकार का प्रबंधन करती हैं, इसके दो कारणों का उल्लेख करना अथवा अच्छे बाजार के किन्हीं दो लक्षणों का उल्लेख कीजिए, दोनों में से एक। अब आपके वर्णनात्मक की दूसरे आएँगे, इसमें उत्तर लगभग आपको 150 शब्दों में लिखना है। लगभग आप प्रयास करेंगे कि डेढ़ पेज का आप लिखें। पहला प्रश्न, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्यों चलाया, किन्हीं दो कारणों को लिखिए। इसे उन्होंने स्थगित क्यों कर दिया, अथवा सत्याग्रह आंदोलन का अर्थ क्या है और महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले किन्हीं दो सत्याग्रह आंदोलनों का उल्लेख, दोनों में से एक।
छठवां आपका प्रश्न दिया हुआ है, लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की आवश्यकता क्यों पड़ती है? इनके किन्हीं चार कार्यों का उल्लेख कीजिए अथवा लोकतंत्र उत्तरदायी, पारदर्शी एवं वैध शासन की व्यवस्था देता है, इस कथन की व्याख्या दोनों में से एक। सातवां प्रश्न, मृदा अपरदन का क्या अर्थ है? मृदा अपरदन का भूमि पर पड़ने वाले दो प्रभाव अथवा भारत में पाई जाने वाली मोटे अनाजों का उल्लेख कीजिए, इसकी पैदावार बढ़ाने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं? किन्हीं दो का उल्लेख दोनों में से एक करना है। आठवां आपका प्रश्न दिया हुआ है, असंगठित क्षेत्र के श्रमिक सामाजिक भेदभाव के शिकार हैं, इसके तीन कारण लिखिए अथवा मानव विकास सूचकांक क्या है, मानव विकास को नापने वाले प्रमुख अवयवों का वर्णन, इसमें से एक। यानी चार क्वेश्चन आपको लघु में करना है, चार आपको दीर्घ में करना है। उसके बाद आपका आ जाता है मानचित्र कार्य। मानचित्र कार्य जो आपका होगा उसमें पांच नंबर आप पांच क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अब बहुत ही अच्छे तरह से आप करेंगे, आपका पांच नंबर वो भी आपको मैप पर ही अपना आंसर देना है और कॉपी पर भी आप लोग लिख दीजिएगा। यह जो मैप दिया जैसे वह नगर जहां जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, तो आप लोग जानते होंगे जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था, तो यह आपका अमृतसर में हुआ था। तो जो बच्चे इसको जानते हैं उसको करेंगे। इस चैनल पर सभी इंपॉर्टेंट जो मानचित्र के क्वेश्चन है उसको हल सहित कैसे भरा जाएगा उसको पढ़ाया गया है, तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे इस पेपर को, क्योंकि ये आप जो पेपर है वह बोर्ड द्वारा जारी किया गया है और अधिक से अधिक नंबर आप बोर्ड में पाएंगे। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और वे विद्यार्थी जो अभी तक इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो इस चैनल पर मिलते रहेंगे। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।